अस्सलाम वालेकुम यूट्यूब फैमिली। आज की वीडियो CSS 2021 के एस्पिरेंट्स के लिए एक तोहफ़ा साबित हो सकती है। वो इस तरह से कि इस क्रूशल टाइम में ये वीडियो उनकी एक अटेम्प्ट ज़ाया होने से बचा सकती है, क्योंकि आज का हमारा टॉपिक है when to appear in CSS, the perfect time to appear in CSS exam. और आज मैं आपको बताऊंगी एक कंप्लीट चेकलिस्ट उन चीज़ों की जिसके बारे में आप अपने आप को, अपनी तैयारी को एनालाइज कर सकते हैं कि क्या आप CSS exam में अपीयर होने के लिए बिल्कुल प्रिपेयर्ड हैं या नहीं हैं। वो कौन सी चीज़ें हैं जिनको आपने देखकर डिसाइड करना है कि yes you are good to go, ठीक है। और ये जो चेकलिस्ट है वो CSP वकार हसन की बताई हुई है और ऑब्वियसली इस चेकलिस्ट का क्रेडिट मैं उनको देती हूँ, ठीक है। और आप ये वीडियो लाजमी देखें, एंड तक देखें, ताकि आपको ठीक से अंदाज़ा हो सके कि वो कौन सी चीज़ें हैं जिनको फुलफ़िल किए बगैर आपने CSS exam में अपीयर नहीं होना। क्योंकि अगर आप अपीयर होते हैं, होता क्या है कि एस्पिरेंट्स जो हैं यूजुअली जस्ट ट्रायल बेसिस पे, यानी कि जस्ट एक ट्राई लेने के लिए क्या करते हैं, वो CSS exam की एक या दो अटैम्प्ट्स तो वो ऐसे ज़ाया कर देते हैं। और होता क्या है, ज़ाहिर है रिज़ल्ट फेलियर की सूरत में आता है, ठीक है। और फेलियर सिर्फ़ और सिर्फ आपको डीमोटिवेट नहीं करता, बल्कि वो आपको CSS की जर्नी से ही बाहर कर देता है। तो अगर आप वाकई ट्राई करना चाहते हैं, आप एक ट्रायल बेसिस पे ऑब्वियसली पहले अपीयर होना चाहते हैं, तो आप मॉक्स दीजिए, आप डायरेक्ट अटेम्प्ट ना अपनी ज़ाया करें, डायरेक्ट अपीयर ना हो जाएं। और ये एक बड़ा राइट टाइम है आप लोगों को ये बताने का कि आप लोगों ने किन चीज़ों का ख्याल रखना है, कौन सी अपने क्राइटेरियाज जो हैं फुलफ़िल करने हैं और उसके बाद एग्ज़ाम में आपने अपीयर होना है। तो without any further delay start करते हैं आज की वीडियो को। जी, तो ये हैं वो पॉइंट्स जिसको आपने देखना है कि क्या आप इस पे पूरे उतरते हैं, क्या आप ये क्राइटेरिया फुलफ़िल कर रहे हैं, तो ही आप CSS 2021 में अपीयर हों। हाँ, अगर आपकी ये सब चीज़ें ओके हैं, आप इस क्राइटेरिया पे पूरा उतरते हैं, then you are good to go, आप बिल्कुल अपीयर हों, ठीक है। अगर आपके ये सारे पॉइंट्स जो हैं आपके क्लियर हैं और ये सारी कमियां जो मैं आपको बताने जा रही हूँ, ठीक है, ये आप में नहीं हैं, then you are good to go, ठीक है। अदरवाइज़ अपनी अटैम्प्ट ज़ाया ना करें। तो स्टार्ट करते हैं एसे राइटिंग से। तो ये तो आप सभी जानते हैं कि CSS में सबसे ज़्यादा जो फेलियर रेट है जिस सब्जेक्ट का वो है एसे। तो अब देखा ये जाए कि एसे में फेलियर की वजूहात क्या हैं, और वो वजूहात आपको सिंपली एसे की जो एग्जामिनर रिपोर्ट होती है जो कि एफ पी एस सी की वेबसाइट पर मौजूद है और उस पर मैंने एक वीडियो भी बनाई हुई है ऑलरेडी, और मैं इंशाल्लाह उसका लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी, ठीक है। और वो आप जाकर देखिएगा कि उसमें एग्जामिनर जो एफ पी एस सी का है, जो आपका पेपर चेक करता है, वो आपसे क्या डिमांड कर रहा है। जब आप उसकी डिमांड्स को फुलफ़िल ही नहीं कर रहे, then how it is possible कि वो आपको पास कर दे, ठीक है, वो आपको फोर्टी मार्क्स भी दे दे, ये कैसे पॉसिबल हो सकता है। और अकॉर्डिंग टू एग्जामिनर्स क्राइटेरिया एक एस्पिरेंट के एसे में उसका स्ट्रक्चर बेहतरीन होना चाहिए, फ्लॉलेस होना चाहिए, ठीक है, और उसकी ग्रामर परफेक्ट होनी चाहिए और उसका मटेरियल बहुत बेहतरीन होना चाहिए। अब स्टूडेंट्स गलती क्या करते हैं, स्टूडेंट्स को ये इल्म ही नहीं है, उनका ये कॉन्सेप्ट ही नहीं है कि CSS की जर्नी में आपने कूदने से पहले आपने ग्रामर अपनी परफेक्ट करनी है, क्योंकि अगर आपकी ग्रामर परफेक्ट नहीं होगी तो ऐसे तो फिर आपका ऑब्वियसली क्लियर हो ही नहीं सकता। स्टूडेंट्स क्या करते हैं, वो अपनी ग्रामर पे बिल्कुल तवज्जो नहीं है उनकी, ठीक है, वही गलतियाँ जो वो मतलब मैट्रिक से लेकर अब तक करते आ रहे हैं बचपन से लेकर, क्योंकि बेस नहीं है। ये स्कूल लाइफ में या कॉलेज लाइफ में उनकी जो ग्रामेटिकल मिस्टेक्स हैं वो करेक्ट ही नहीं हुई, ठीक है, उनको कभी एहसास ही नहीं हुआ कि वो इंग्लिश राइटिंग में ब्लंडर्स करते हैं, ठीक है, और उन्होंने कभी उसको ठीक ही नहीं किया। लेकिन अब it is a right time कि आप पहले अपनी ग्रामर ग्रामेटिकल मिस्टेक्स को ठीक करें, ठीक है, अपने सेंटेंस स्ट्रक्चर को ठीक करें, उसके बाद आप CSS का सोचें, ठीक है। और ये कोई ज़्यादा लंबी गेम नहीं है, ठीक है, ये आपका एक महीने डेढ़ महीने में आपकी ग्रामर परफेक्ट हो सकती है। हाँ, लेकिन अगर आप मेहनत करें, क्योंकि मेहनत तो फिर शर्त है ना, मेहनत तो हर चीज़ की शर्त है। तो स्टूडेंट्स क्या करते हैं कि ग्रामर उनकी परफेक्ट होती नहीं है और वो एसे लिखना स्टार्ट कर देते हैं, और होता क्या है इन रिज़ल्ट ऑब्वियसली उनकी जो है एसे फेल हो जाता है, उसमें ग्रामेटिकल मिस्टेक्स होती हैं, उनको सेंटेंस नहीं बनाना आ रहा होता। और अब सबसे जो बड़ा दूसरा मसला है वो ये है कि स्टूडेंट्स एसेस क्रैम करते हैं। अब मुझे भी फेसबुक पे, ये जो मेरा आइडिया आपको नज़र आ रहा है स्क्रीन पे, मुझे भी फेसबुक पे तकरीबन डेली के दस से बीस तो मैसेजेस ऐसे आते हैं, ठीक है, कि जिसमें वो मुझसे नोट्स मांग रहे होते हैं या वो मुझसे एसेज मांग रहे होते हैं मेरे लिखे हुए, ठीक है। तो ये अप्रोच गलत है। आपने एसे खुद लिखना सीखना है, आपने खुद जनरेट करना सीखना है। होता क्या है कि फॉर एग्जांपल आपने अगर किसी और CSP का या किसी और मेंटोर का आपने एसे लिखा हुआ आपने क्रैम कर लिया, ठीक है। अब CSS वाले भी कोई इतने वो आ, आसान एसेस तो नहीं देते, ठीक है, वो आपको कोई और डोमेन, किसी और डोमेन में वही टॉपिक आ जाता है। तो अब आपको क्या करना होता है, आपको at the time of paper, ठीक है, at the time of attempting paper आपको वो ख़ुद से जनरेट करना पड़ता है। और जनरेट जब आप करते हैं ऑब्वियसली फिर आप उसमें ग्रामेटिकल मिस्टेक्स भी करते हैं, आप उसमें फिर स्ट्रक्चर की भी गलतियाँ करते हैं। तो इसलिए आपने क्या करना है, आपने वेल प्रिपेयर्ड होकर जाना है, अपना मटेरियल आपने इतना वास्ट तैयार करना है कि कहीं से कोई भी डोमेन आ जाए तो आपको पेपर करते वक्त ना जनरेट करना पड़े, बल्कि उसके ऊपर आपके पास ऑलरेडी आपके अपने लिखे हुए एसेस जो हैं वो मौजूद हों। क्योंकि ऑब्वियसली जब एग्जामिनर चेक करता है पेपर तो उसने कोई ऑब्वियसली दस बीस हज़ार तो होंगे ना उसके पास, ठीक है। तो जो किसी का क्रैम करता है वही वाला ऐसे किसी और ने भी तो क्रैम किया होगा, किसी और एस्पिरेंट ने भी तो क्रैम किया होगा, तो एग्जामिनर फटाफट आपको वहाँ से पकड़ लेता है और वो फिर चाहे अच्छा भी लिखा हो वो आपको फेल कर देता है सीधा, ठीक है। इसलिए आपने पहली बात तो ये हो गई कि आपने सबसे पहले अपनी ग्रामर परफेक्ट करनी है, ठीक हो गया। उसके बाद आपने अपना सेंटेंस स्ट्रक्चर जो कि obviously it is part of grammar, तो वो आपने परफेक्ट करना है। देन आपका मटेरियल जो है वो बेहतरीन होना चाहिए, यूनिक होना चाहिए, ठीक है। आपके आर्गूमेंट्स आपके अपने होने चाहिए, बॉरोड नहीं होने चाहिए। और सबसे इम्पोर्टेंट बात, टाइम मैनेजमेंट। टाइम मैनेजमेंट इतनी इम्पोर्टेंट है जो कि हर पेपर में, हर पेपर में अगर आप टाइम को मैनेज नहीं करते तो फिर आप वो पेपर पास नहीं कर पाएंगे। तो टाइम मैनेजमेंट के लिए आप ऐसा करें, आप अपनी अटैम्प्ट ना ज़ाया करें, ठीक है। आप घर पे ही, अगर आप मॉक्स भी नहीं दे सकते क्योंकि अकेडमीज़ में ऑब्वियसली आई कैन अंडरस्टैंड कि अकेडमी में मॉक्स जो हैं वो पैंतीस से चालीस हज़ार ले रहे होते हैं, ठीक है, मॉक पेपर देने के। आ, तो ऐसा है कि अगर आप वो भी अफोर्ड नहीं कर सकते, नो प्रॉब्लम एट ऑल, आप घर पे, मैं पहले भी अपनी वीडियोस में काफ़ी दफ़ा आप लोगों को कह चुकी हूँ, आप घर पर अपने मोबाइल, मोबाइल तो सबके पास है ना, तो मोबाइल पे आप टाइमर लगाएं तीन घंटे का, ठीक है। और उससे पहले यानी कि आप एक टॉपिक पे प्रिपेयर हो के बैठे ना, ठीक है। तो प्रैक्टिस के लिए मैं बता रही हूँ कि आप टाइमर लगाएं तीन घंटे का, ठीक है, और आप लिखना शुरू कर दें, ऐसे लिखना शुरू कर दें। आउटलाइन भी आपने उसके अंदर ही बनानी है, ब्रेनस्टॉर्मिंग भी आपने उसके अंदर ही करनी है, जस्ट लाइक पेपर। और बीच में आपने उठना नहीं है, कोई ब्रेक नहीं, पाँच मिनट की भी नहीं, दस मिनट की भी नहीं, एक मिनट की भी नहीं। इट्स जस्ट लाइक कि आप अपना पेपर सेटिंग में बैठे हुए हैं, ठीक है। देन आप इस तरह से जब प्रैक्टिस करेंगे, ज़ाहिर है रोज़ तो it is not possible humanly, तो आप क्या करें, आप हफ्ते में एक दफ़ा कर लें, इस तरह से प्रैक्टिस कर लें और इंशाल्लाह फिर पेपर में आपको टाइम मैनेजमेंट का इशू नहीं होगा। हो सकता है कि पहली दफ़ा जब आप प्रैक्टिस करें तब आप ये जो एसे है ये पाँच घंटे में करें, ठीक है, तीन घंटे में ना करें, क्योंकि आप मतलब कि टाइम नोट कर लीजिएगा ना, ठीक है। आपने आहिस्ता आहिस्ता अपने एक फुल फ्लेज एसे को तीन घंटे के टाइम के अंदर अंदर लेकर आना है, बल्कि it would be more preferable अगर आप ढाई घंटे में अटेम्प्ट करना सीख लें, क्योंकि पेपर में, असल वाले पेपर में प्रेशर भी होता है बहुत ज़्यादा, तो ताकि आप प्रेशर को भी हैंडल कर सकें। Then same goes for précis paper. Précis की एक मेथडोलॉजी होती है, एक अलग मेथडोलॉजी होती है, ठीक है, और वो आपने पेपर में नहीं आ, सीखनी होती, वो ऑब्वियसली पहले ही आपने उसको सारा समझ के उसकी प्रैक्टिस करके देन आपने पेपर में अपीयर होना होता है। और प्रेसी भी आपका तब तक पास नहीं होता जब तक आपने बहुत ज़्यादा प्रेसी की प्रैक्टिस ना कर ली हो। और पेपर में आपको पता है सबसे जो इम्पोर्टेंट प्रेसी के पेपर में सबसे इम्पोर्टेंट जो सवाल है वो प्रेसी इटसेल्फ है, और आपने सबसे पहले पेपर में प्रेसी का पेपर ही, प्रेसी का सवाल ही करना होता है। और आप इसके लिए क्या कर सकते हैं, आप डेली प्रैक्टिस करें प्रेसी को, पास्ट पेपर्स पकड़ लें, ठीक है। और 1971 से लेकर अगर आप 2021 में अपीयर हो रहे हैं देन फिर आप 2020 से स्टार्ट करें प्रैक्टिस करना। लेकिन अगर आपने यानी पास्ट पेपर प्रैक्टिस करना, अगर आपने 2022 में अपीयर होना है देन फिर आप 1971 से स्टार्ट करें, क्योंकि 2021 के लिए तो टाइम, उन एस्पिरेंट्स के लिए तो टाइम नहीं है ना, इसलिए मैं कह रही हूँ कि आप रिसेंट से पीछे को आएँ। ओके, अच्छा जी, प्रेसी हो गया। और ऑब्वियसली आपको पता है कि डेली बेसिस पे ईडियम्स भी आपको करने चाहिए, पेयर ऑफ वर्ड्स भी करने चाहिए, वो तो एक अंडरस्टूड सी बात है। मैंने आपको सिर्फ वो बताया जो कि एक मुश्किल चीज़ है, जो कि एक हार्ड टू क्रैक नट है। अच्छा जी, उसके बाद थर्ड जो चीज़ है और obviously one of the most important things, वो है करंट अफेयर्स में एनालिटिकल स्किल्स का होना। अब एनालिटिकल स्किल्स आती कैसे हैं? एनालिटिकल स्किल्स आती हैं वो एक दिन में नहीं आती, पहले तो आप ये समझ लें। और अगर आप ट्वेंटी, अगर आपकी इस वक्त एनालिटिकल स्किल्स ज़ीरो हैं, ठीक है, इस वक्त, और आप 2021 में अपीयर होने जा रहे हैं, तो please don't go for that. क्यों? क्योंकि एनालिटिकल स्किल्स एक दिन में नहीं आती और ना ही ये एक महीने में आती हैं। अब ये होती क्या है और ये आती कैसे है? होता ये है कि आपने अक्सर पास्ट पेपर्स तो आपने देखे होंगे ना, पास्ट पेपर के आपने सवाल देखे होंगे, आपसे वो पूछते हैं कि आप आपका वो आर्ग्यूमेंट देखना चाहते हैं, वो आपका नज़रिया देखना चाहते हैं, उनको पता है, उनको फैक्ट्स का पता है, ठीक है, वो आपका एनालिसिस चाह रहे हैं उन पे, ठीक है, वो आपको देखना चाह रहे हैं कि एज अ ब्यूरोक्रेट कल को आप क्या, आप में एबिलिटी है कि आप नई पॉलिसीज़ तजवीज़ दे सकें। पॉलिसीज़ तो आप तभी बनाएंगे ना जब आपका दिमाग जो है वो एनालिटिकल होगा।
और हमारा दिमाग एनालिसिस कब देता है? जब दिमाग को एनालिसिस देने की आदत हो, और वो आदत एक दिन में या पंद्रह दिन में नहीं बनती है। अब ये डेवलप कैसे होगा? ये डेवलप इस तरह से होगा, न्यूज़पेपर पढ़ने से, बुक रीडिंग से, आपकी वास्ट रीडिंग हो, ठीक है। फिर आप बुक्स हो सकती हैं, वो मैगज़ीन्स हो सकते हैं, वो कोई अच्छी किताबें हो सकती हैं, ठीक है, वो अच्छा न्यूज़पेपर हो सकता है, वो अच्छे आर्टिकल्स हो सकते हैं। आप भले ही नेट पे पढ़ें, ठीक है, मोबाइल्स पे, अपने टैब्स पे पढ़ लें, या आप हार्ड बुक्स फॉर्म में पढ़ लें, ठीक है। तो आप बस पढ़ें, अपने दिमाग में आप डेटा कलेक्ट करते जाएं, करते जाएं, और ऑब्वियसली आप लोगों के जब एनालिसिस पढ़ेंगे तो ऑटोमेटिकली आपको भी अपना एनालिसिस देना आ जाएगा। अक्सर मुझसे फेसबुक पे या ईमेल के थ्रू भी लोग सवाल करते हैं कि एनालिसिस कैसे करते हैं। तो एनालिसिस का कोई यहाँ पे कोई रॉकेट साइंस नहीं है, इसका कोई जवाब नहीं है कि कैसे करते हैं, ठीक है। ये ऑब्वियसली आप अपने नॉलेज के बेस पे करते हैं। आपका नॉलेज डेटाबेस जैसे ही बिल्डअप होना शुरू होगा, जितना इंक्रीज़ होगा, आपका एनालिसिस पावर उतना ही मजबूत होगा। Last but not the least, optionals. अब ऑप्शनल्स में जब तक आपके पास शॉर्ट नोट्स आपके नहीं बने हुए, देन आप सॉरी टू से आप CSS पास नहीं कर सकते। क्यों? उसका रीज़न ये है कि आपने ऑब्वियसली अगर आपने नोट्स नहीं बनाए तो जाहिर सी बात है आपने फिर पेपर से चंद दिन पहले आपने बुक्स पढ़नी है, ठीक है, और बुक्स जो हैं वो चंद दिनों में नहीं पढ़ी जाती, ठीक है। आप पेपर से एक दिन पहले जब आपने तैयारी करनी है, ज़ाहिर है रिवीजन करनी है, आप रिवीजन कैसे करेंगे? क्या आप पूरी की पूरी बुक दोबारा से पढ़ेंगे? आप खुद सोचें, इज़ इट पॉसिबल कि कल आपके, आपको पता है CSS में एक दिन में दो दो पेपर होते हैं, ठीक है, तो आप खुद बताएं, इज़ इट पॉसिबल कि आप रात को बैठें, ठीक है, और कल के लिए आपने दो पेपर्स की आपने रिवीजन करनी है, ठीक है, और आपको पता है कि CSS में यूजुअली एक किताब से सारे टॉपिक कवर नहीं हो रहे होते, you have to consult multiple books for it, ठीक है। तो आप ये पॉसिबल है कि आप एक रात में बैठ के आप दो दो पेपर्स के लिए आप ढेरों किताबें दोबारा से पढ़ें? ऑब्वियसली ये नहीं पॉसिबल। इसके लिए आपके पास शॉर्ट नोट्स होने चाहिए, वो इतने शॉर्ट होने चाहिए कि आपका जो एक टॉपिक है वो आधे सफ़े पे आ जाए, ठीक है। टोटल एक सब्जेक्ट के आपके सोलह से सत्रह सफ़ों से ज़्यादा शॉर्ट नोट्स नहीं होने चाहिए। और हाँ, 16-17 सफ़े ऑब्वियसली आसानी से आप एक रात में रिवाइज़ कर सकते हो। ज़ाहिर है 16, चलो 20 कर लो, 16 से 20 एक सब्जेक्ट के, ठीक है, और इतने ही दूसरे सब्जेक्ट के। ये भी बड़ा मुश्किल है रिवाइज़ करना, लेकिन स्टिल आप कर सकते हैं। और शॉर्ट नोट्स आपने बनाने कैसे हैं उसके लिए भी अलग से वीडियो बना दूंगी ताकि आप लोगों को आइडिया हो जाए कि ये किस तरह से बनाने हैं। बल्कि मैंने एक बनाई भी हुई है, आप वो भी देख सकते हैं कि शॉर्ट नोट्स किस तरह से बनाए जाते हैं। तो ये वो बातें हैं जो आपने अपना क्राइटेरिया फुलफ़िल करके देन फिर आपने एग्ज़ाम में अपीयर होना है। आपने अब तक जितने भी CSPs के इंटरव्यूज़ देखे होंगे, आपने अब तक जितने भी CSPs से उनके एक्सपीरियंसेस सुने होंगे, आपने सबसे सुना होगा कि they have made short notes for every subject, ठीक है। और ये सिर्फ और सिर्फ ऑप्शनल्स के लिए नहीं है, ये कंपलसरी के लिए भी है, ठीक है। और इस तरह से आपने करना है। और ये वीडियो बनाने का मकसद आप लोगों को डीमोटिवेट करना हरगिज़ नहीं है, ठीक है। इसका मकसद एक आपको रियलिटी चेक देना है, ठीक है। देखिए, हकीकत में जीना ही असल जीना होता है, ठीक है। तो आप लोग अपने आप को देखें, कोई भी आपको बता नहीं सकता कि आप कितने पानी में हैं सिवाय आपके अपने आप के, ठीक है। तो ये आपने देखना है कि you are capable enough to appear in CSS 2021 or not, ठीक है। तो ये आपने देखना है, ये आपने डिसाइड करना है। आप इन पॉइंट्स को देखिए, अपने आप को एनालाइज कीजिए, और अगर आपका ये सारे जो आपको मैंने बताए हैं पॉइंट्स, इसमें आप बेहतरीन हैं, ये काम आप ऑलरेडी कर रहे हैं, ये चीज़ें आपकी क्लियर हैं, देन गो फॉर इट, आप ज़रूर अपीयर हों। और मेरी तरफ से बेस्ट विशेज़ हैं आप लोगों के लिए। अल्लाह ताला आप लोगों को कामयाब करे और मुझे भी दुआओं में याद रखिएगा। जज़ाकल्लाह, अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। Thank you so much.